नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. हाल ही में रूस ने Armenia और Azerbaijan के बीच एक नया शांति समझौता संपन्न किया है। इन दोनों देशों के बीच दक्षिण काकेशस में NAGORNO-KARABAKH के विवादित क्षेत्र में पिछले छः सप्ताह से अधिक समय से सैन्य संघर्ष चल रहा था। तो हम इस वीडियो में जानेंगे नए शांति समझौते के प्रावधानों के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. नए शांति समझौते के अनुसार दोनों पक्षों को अपनी वर्तमान स्थिति को बनाए रखना होगा, जो कि Azerbaijan के लिए एक महत्वपूर्ण बढ़त होगी, क्योंकि इसने हालिया संघर्ष के दौरान अपने खोए हुए क्षेत्र के 15 से 20 प्रतिशत भाग पर कब्जा कर लिया है। इस समझौते के तहत सभी सैन्य अभियानों को समाप्त कर दिया गया है। रूसी शांति सैनिकों को NAGORNO-KARABAKH में संपर्क की रेखा और Lachin गलियारे पर तैनात कर दिया जाएगा, जो क्षेत्र को Armenia से जोड़ता है। इसमें लगभग 2000 सैन्य बलों के साथ रूसी शांति सेना को क्षेत्र में पाँच वर्षों की अवधि के लिए तैनात किया जाएगा। शरणार्थी और आंतरिक रूप से विस्थापित व्यक्ति क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में लौट जाएंगे और दोनों पक्ष युद्ध और संस्थाओं के कैदियों का भी आदान-प्रदान करेंगे। इस प्रावधान में नाखचीवन से Azerbaijan तक एक नए गलियारों को खोला जाएगा, जो रूस के नियंत्रण में रहेगा। इस संघर्ष में रूस की भूमिका कुछ हद तक अपारदर्शी रही है, क्योंकि यह दोनों देशों को सैन्य सामग्री की आपूर्ति करता है और इसका Armenia के साथ सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन नाम से एक सैन्य संधि भी है। सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन को Collective Security Treaty ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं। जानते हैं सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन के बारे में। इस पर Armenia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, रूस, Tajikistan द्वारा 15 मई उन्नीस सौ बानवे को Uzbekistan में सामूहिक सुरक्षा संधि या ताशकंद समझौता या ताशकंद संधि के नाम से हस्ताक्षर किया गया था। Armenia C S T O, C S T O का मतलब है Collective Security Treaty ऑर्गेनाइजेशन का एक संस्थापक सदस्य देश है। उन्नीस सौ तिरानवे में Azerbaijan, Belarus और Georgia भी इस संधि में शामिल हो गए थे। ये संधि 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को पाँच साल की अवधि के लिए अस्तित्व में आई।
यहाँ पर आप समझ सकते हैं CSTO के करंट मेंबर्स हैं Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan. और ऑब्जर्वर्स में अफ़गानिस्तान और सर्बिया 2013 में जुड़े थे और संभावित कैंडिडेट में ईरान शामिल है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि Azerbaijan और Uzbekistan CSTO का हिस्सा नहीं है। CSTO के नवीनतम संस्करण को 7 अक्टूबर 2002 को स्थापित किया गया है, जब कुछ सदस्य देश Uzbekistan, Georgia और यू और Azerbaijan ने सैन्य संधि से बाहर निकलने का निर्णय लिया। CSTO को 2 दिसंबर 2004 को संयुक्त राष्ट्र साधारण सभा में पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त हुआ था। CSTO के मुख्यालय मास्को, रूस में है। CSTO का मुख्य उद्देश्य अपने सदस्यों के बीच सैन्य राजनीतिक सहयोग, विदेश नीति समन्वय और सहयोग तंत्र स्थापित करके राष्ट्रीय और सामूहिक सुरक्षा को मजबूत बनाना है। तो इस शांति समझौते में ये जो आप ब्लू कलर का या कह सकते हैं स्काई ब्लू कलर का Azerbaijan के बीच में जो क्षेत्र है NAGORNO-KARABAKH, इस पर इस समय Armenia का आधिपत्य है, लेकिन इस पर दावा Azerbaijan करता है। और यहाँ पर जो आप ये डॉटेड देख रहे हैं, यहीं पर पिछले छः महीने से संघर्ष चल रहा था। फ़िलहाल के लिए दोनों के क्लैशेस रुक गए हैं और शांति समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए गए हैं। तो ये थी पूरी जानकारी Armenia और Azerbaijan के शांति समझौते के बारे में। आज दिवाली है तो आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।